हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज की क्लास में क्या होने वाला है, देखिए आज की क्लास में हम लोग सभी नेम रिएक्शन को बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। मतलब देखिए आप लोगों के एग्जाम में इस पे ऑब्जेक्टिव कैसे पूछा जाता है वो सभी मैं बताऊंगी। ओके, तो आज का क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, जो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया हुआ है उस टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है और एक चैनल का लिंक दिया गया होगा उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को पढ़ना कौन सा रिएक्शन है, तो सबसे पहले हम लोग को राइमन टाइमन रिएक्शन पढ़ना है। तो देखिए राइमन टाइमन रिएक्शन क्या होता है, जिसमें आप लोगों का the introduction of formyl group in phenol by reaction with C H C L three and alkali to form alicyclic aldehyde aldehyde is known as Reimer Tiemann reaction. तो देखिए ये क्या लिखा हुआ है, इतना बड़ा आप लोगों को शायद समझ में आए या ना आए, बस मैं कितना या ये समझाना चाहती हूँ, जब भी आप लोगों को कोई फेनॉल रहेगा और आप लोग उसको C H C L three और एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाते हैं, जब भी कोई भी देखिए आप लोग के एग्जाम में बस ये फेनॉल देके और इसका रिएक्शन करके पूछ लेगा प्रोडक्ट क्या बनेगा। ओके, तो ध्यान से देखिए इस क्लास को, ये क्लास आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये कोई फेनॉल दिया हुआ है, अगर कोई फेनॉल दिया हुआ है, अगर उसका रिएक्शन हम लोग C H three, C H C L three और एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो आप लोगों का C double bond O H add हो जाता है। देखिए ये पूरा मैकेनिज्म तो पूछेगा नहीं, क्योंकि एग्जाम में तो सीधा ये फेनॉल देगा और रिएजेंट देगा और पूछेगा प्रोडक्ट क्या बन रहा है। तो मैकेनिज्म पे उतना ध्यान नहीं देते, उतना टाइम बर्बाद नहीं करते हम लोग, टाइम बर्बाद करते हैं सिर्फ ये समझने पे। तो आप लोग को जब भी कोई भी फेनॉल दिखेगा और ये दिखेगा एन ए ओ एच, तो आप लोग क्या कीजिएगा, तो आप लोग फेन ओ एच के बगल वाले में आप लोग C double C O H जोड़ दीजिएगा। ओके, राइमन टाइमन रिएक्शन समझ में आया। देखिए क्या करना है, मैं एक दो एग्जाम्पल बताती हूँ आप लोगों को। अगर आप लोगों को कभी भी इस टाइप का मिला और यहाँ पे मिला C H C L three, देखिए आप लोग ऐसे भी याद रखिए सी एच सी एल थ्री और एन ए ओ एच, तो आप लोग बस इतना याद रखिए ये जो रिएजेंट है इस रिएजेंट को क्या बोलते हैं, ये भी आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि C H C L three plus N A O H देके पूछ, पूछ दिया जाएगा ये कौन सा रिएजेंट है। तो राइमन, ये कौन सा राइमन टाइमन पढ़ रहे हैं हम लोग, यस राइमन टाइमन रिएक्शन है। राइमन टाइमन रिएक्शन में क्या होता है, ये बस इसमें कुछ नहीं होता है, इसमें C double bond O H add हो जाता है। ओके, जो जैसे है वैसे ही रहेगा, एक C double bond O H add हो जाता है। तो राइमन टाइमन रिएक्शन देख लिए क्या था।
चलिए राइमन टाइमन रिएक्शन कंप्लीट हो गया। अगर मैं आप लोगों से देखिए, आप लोगों को ये पूरा क्लास होने के बाद एक होमवर्क दूंगी और वो आप लोगों को बनाना होगा। ओके, राइमन टाइमन देख लिए। राइमन टाइमन रिएक्शन का रिएजेंट कौन होता है? राइमन टाइमन रिएक्शन का रिएजेंट होता है सी एच सी एल थ्री और C H C L three plus N O H. C H C L three plus N O H करता क्या है? ये आप लोग को C double bond O H add कर देता है फेनोल ग्रुप में। ओके, और डिफिनीशन से भी समझ लीजिए, introduction of formyl group, formyl group का इंट्रोडक्शन होता है इन फेनोल। ओके, फेनोल में फॉर्मल, फॉर्माइल ग्रुप ऐड हो जाता है, फेनोल में फॉर्माइल ग्रुप ऐड होता है अगर रिएक्शन करवाते हैं C H C L three and alkali, C H three and alkali के साथ। तो ओके, तो यही आप लोगों का राइमन टाइमन रिएक्शन है। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट कौन सा रिएक्शन है। फर्स्ट कंप्लीट कर चुके हैं, अब देखिए नेक्स्ट कौन सा है। तो देखिए सेकेंड है आप लोगों का कोल्बे रिएक्शन। कोल्बे रिएक्शन में क्या बोलते हैं, पहले कुछ डिफिनेशन समझ लीजिए। The reaction of phenoxide ion, phenoxide ion का reaction with C O two at high pressure and temperature, at high pressure and temperature followed by acidification to form salicylic acid is form Kolbe reaction. देखिए कोल्बे रिएक्शन में क्या होता है, हम लोग कोई भी एक फेनॉक्साइड आयन लेते हैं, उसका हम लोग सी ओ टू के साथ रिएक्शन करवाते हैं, और रिएक्शन किसमें करवाते हैं, at high pressure and temperature, मतलब इस टेम्परेचर, इस प्रेशर और टेम्परेचर पे रिएक्शन करवाते हैं तो आप लोगों को क्या बनता है, तो आप लोगों को बनता है सैलिसाइक्लिक एसिड। तो दोनों में आप लोगों को डिफरेंस समझ में आया? दोनों में तो देखिए, दोनों में तो एक ही चीज़ बन रहा है ना, इसमें भी आप लोगों को सैलिसाइक्लिक एसिड भी, सैलिसाइक्लिक एसिड बन रहा है और इसमें भी सैलिसाइक्लिक एसिड ही बन रहा है। तो अगर मैं आप लोगों से कोल्बे रिएक्शन का पूछूंगी कौन सा होता है रिएजेंट, तो आप लोग बता पाइएगा कोल्बे रिएक्शन में क्या होता है। कोल्बे रिएक्शन में हम लोग सी ओ टू के साथ रिएक्शन करवाते हैं at high pressure and temperature. Okay, और एसिडिफिकेशन होता है तो आप लोगों का सैलिसाइक्लिक एसिड बन जाता है। तो राइमन टाइमन देख लिए, कोल्बे देख लिए। अब नेक्स्ट है आप लोगों का कार्बाइल एमाइन रिएक्शन। तो देखिए कार्बाइल एमाइन रिएक्शन आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नहीं, नेक्स्ट तो ये है ना, वो फाइव नंबर है। नेक्स्ट है आप लोग का विलियम सिंथेसिस। हम लोग राइमन टाइमन देख, देख लिए हुए हैं। देखिए मैं एक जगह आप लोगों को यहाँ पे नहीं, आप लोग खुद से लिखिएगा। देखिए राइमन टाइमन का रिएजेंट होगा C H C L three N A O H. Kolbe reaction का रिएजेंट होगा C O two plus high press, ये प्रेशर और टेम्परेचर लिख लीजिएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे विलियम सिंथेसिस। तो देखिए विलियम सिंथेसिस में क्या होता है, इसमें one degree alkyl halide react करता है sodium alkoxide to give formation of ether is known as William synthesis. तो देखिए ऑनर्स पेपर में ये सभी टाइप का बहुत सारा क्वेश्चन पूछा गया हुआ था, इसलिए मैं आप लोगों को ये क्लास दे रही हूँ, नहीं तो नहीं देती। विलियम सिंथेसिस में क्या होता है, reaction of one degree alkyl halide, कोई वन डिग्री अल्काइल हैलाइड का रिएक्शन करवाते हैं हम लोग सोडियम एल्कोक्साइड से, और हम लोग को बनता क्या है, हम लोगों का बनता है ईथर। ओके, तो देखिए अगर ईथर बनाने का मैकेनिज्म भी पूछ लिया जाएगा तो आप लोग बता सकते हैं ईथर हम लोग विलियमसन सिंथेसिस से बनाते हैं। देखिए कोई आर एक्स है, एल्काइल हैलाइड है, वन डिग्री एल्काइल हैलाइड, इसका रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे, सोडियम एल्कोक्साइड के साथ, मतलब एन ए ओ आर। तो आप लोग को क्या बनेगा, तो आप लोग को देखिए आर नहीं, यहाँ से ये तोड़ लीजिए और यहाँ से ये, तो क्या हो जाएगा आर ओ आर और एन ए एक्स। ओके, देखिए मैं ऐसा नहीं समझ में आएगा, इधर समझ में आएगा। देखिए कोई भी एक आर एक्स है और आप लोग रिएक्शन करवा रहे हैं N A O R dash के साथ। ओके, तो आप लोग क्या करेगा, ये तोड़, तोड़ दीजिए और इसको तोड़ दीजिए, ये दोनों का रिएक्शन करवा दीजिए R O R dash. Okay, तो ये आप लोग का क्या बन गया, ईथर तो इसी टाइप का होता है ना, तो ये बन गया आप लोग का। एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, देख सकते हैं क्या है। देखिए एक एल्काइल हैलाइड ले लिया गया है और एक सोडियम एल्कोक्साइड ले लिया गया हुआ है और इसका रिएक्शन करवाया तो क्या हुआ, C H three C H two और कौन सा O C H two C H three, C H three C H two O C H two C H three, di ethyl ether बन गया। ओके, और ये एन ए आई, इसका एन और इसका आई बाहर चला गया। ओके, तो आप लोग को विलियमसन सिंथेसिस समझ में आ गया। तो आप लोग क्या क्या पढ़ लिए, आप लोग राइमन टाइमन रिएक्शन पढ़ चुके हैं, कोल्बे रिएक्शन पढ़ चुके हैं, विलियमसन सिंथेसिस पढ़ चुके हैं। तो राइमन टाइमन का रिएजेंट कौन था, राइमन टाइमन कब होता था, राइमन टाइमन होता था C H C L three N O H. क्या होता था राइमन टाइमन में, C double one O H का एडिशन होता था। ओके, और कोल्बे रिएक्शन में क्या होता था, कोल्बे रिएक्शन में हम लोग सी ओ टू के साथ रिएक्शन करवाते थे, अ, कोई मतलब कि सी ओ टू के साथ फोर से लेकर सेवन एटीएम प्रेशर और one twenty five degree Celsius पर रिएक्शन करवाते हैं तो C double one O H का एडिशन हो जाता है, एसिडिफिकेशन होता है इसमें। और उसके बाद आप लोग का क्या है, विलियमसन सिंथेसिस। विलियमसन सिंथेसिस में क्या होता है आप लोग का, विलियमसन सिंथेसिस में आप लोग का ईथर बनता है। ईथर कैसे बनता है, ये कोई भी वन डिग्री एल्काइल हैलाइड लेते हैं और उसको सोडियम एल्कोक्साइड के साथ रिएक्शन करवा देते हैं। और ये देखिए आप लोगों को जब भी ये इस सब टाइप का आएगा ना, तो एक ठो को प्लस में तोड़िएगा, एक ठो को माइनस में, यहाँ भी एक ठो प्लस में और एक ठो माइनस में, और प्लस माइनस प्लस माइनस को आप लोग जोड़ते हुए चले जाइएगा, आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो आप लोग इस तरीके से तीन रिएक्शन पढ़ चुके हैं, Reimer Tiemann, Kolbe reaction, Williamson synthesis. ये तीनों रिएक्शन आप लोगों को समझ में आया या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओके, तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे। तो अब देखिए आप लोग का सैंडमायर रिएक्शन क्या है। आप लोगों का मेन काम है रिएजेंट याद रखना, और वो रिएजेंट कैसे से कैसे परिवर्तन कर देता है वो याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में कुछ नहीं बताया जाएगा ये कौन सा रिएक्शन है। सीधा ये आप लोग को सोडियम फेनॉक्साइड दे दिया जाएगा और सी ओ टू के साथ रिएक्शन देके फोर से सेवन एटीएम पे और one, one twenty five degree Celsius पे, और पूछा जाएगा क्या, क्या प्रोडक्ट क्या बनाएगा बनेगा। तो आप लोग को याद रहेगा ये सी ओ टू और फोर से सेवन डिग्री ये, ये रहता है, सी ओ टू के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो आप लोग का C double one O H add हो जाता है। तो ये पता होगा तभी तो आप लोग बना पाइएगा ना, तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो अब देखिए सैंडमायर रिएक्शन क्या है। सैंडमायर रिएक्शन में क्या क्या होता है, the conversion of benzene diazonium to chlorobenzene, bromobenzene और benzonitrile on treatment with C O, C U C L H C L या फिर C U B R H B R या फिर C U C N K C N respectively is called Sandmeyer reaction. देखिए सैंडमायर रिएक्शन में क्या होता है आप लोग को, ये दिया हुआ है बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड और ये रिएक्शन का इसका रिएजेंट क्या होता है सेंडमायर का। देखिए आप लोगों से रिएजेंट देख के ये भी पूछ लिया जाएगा ये किस रिएक्शन का रिएजेंट है। ओके, तो देखिए आप लोगों से कार्बाइल एमाइन पूछा गया था ऑनर्स में, और अल्डोल कैनो अल्डोल और कैनिजारो पे आप लोग प्लीज़ ज़्यादा फोकस कीजिएगा। अभी ये सब तो है लेकिन कोई ठीक नहीं, ये सब भी आ जाए, लेकिन अल्डोल कैनिजारो तो हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। ओके, तो देखिए ये है सैंडमायर रिएक्शन। तो इसमें क्या होता है, ये सब ही चेंज होता है। इसमें देखिए एन टू को हटा दीजिए। ओके, और देखिए इसमें क्या क्लोरोबेंजीन बन जाता है, ब्रोमोबेंजीन बन जाता है और बेंजोनाइट्राइल बन जाता है। मतलब जो आया ना यहाँ पे, जैसे इसमें सी एन आया तो यहाँ जो है उसको हटा दीजिए, सी एन ऐड कर दीजिए। यहाँ पे बी आर है ना, ये दोनों बी आर है तो ये पूरा को हटा के बी आर लगा दीजिए। यहाँ सी यू सी एल और एच सी एल है तो ये सभी को हटा के सी एल लगा दीजिए और एन टू को बाहर निकाल दीजिए, एन टू को इसमें से ही बाहर निकाल दिए और एन टू को इसमें से ही बाहर निकाल दिए। सैंडमायर रिएक्शन आप लोगों का यही है। ओके, बस आप लोग रिएजेंट याद रखिएगा, सैंडमायर रिएक्शन ये होता है। और ये जब आ जाता है C U C L H C L, तो अगर यहाँ पे बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड रहता है और C U C L H C L आ जाता है तो इसको बाहर निकाल के सी एल यहाँ पे एडजस्ट हो जाता है खुद। ओके, तो आप लोगों का ऑप्शन, दो ऑप्शन क्यों इतना ऑप्शन नंबर ये करेक्ट हो जाएगा, बोलते बोलते आदत हो चुका है। तो ये आप लोग का मैं Reimer Tiemann, Kolbe reaction, Williamson synthesis, Sandmeyer reaction सभी के सभी बता चुकी हूँ। आगे आने वाला है इंपॉर्टेंट। देखिए कार्बाइल एमाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये तो ऑनर्स पेपर में भी आया था। तो देखिए कार्बाइल एमाइन रिएक्शन क्या होता है, इसमें देखिए chloroform when heated with primary amine in the presence of alcoholic KOH forms a derivative called isocyanide. तो देखिए कार्बाइल एमाइन रिएक्शन क्या होता है, कोई भी एक पहले तो वन डिग्री एमाइन ले लिए, और कार्बाइल एमाइन का रिएजेंट क्या होता है, कार्बाइल एमाइन का रिएजेंट होता है C H C L three plus three K O H. Carbyl amine का रिएजेंट क्या होता है, C H C L three plus three K O H. इसको अगर हीट करते हैं ना तो हम लोगों को बनता है क्या है, आइसोसाइनाइड, मतलब सी सिक्स एच फाइव और एन सी बनता है। और, और बाकी सब तो ये सब बनता है, ये तो समझ में आ ही जाता है आप लोग को, मेन ये याद रखना होगा। अगर C H C L three three K O H है तो सबसे पहले आप लोग को पता होना चाहिए ये है क्या, ये आप लोगों का कार्बाइल एमाइन रिएक्शन का रिएजेंट है। अगर आप लोग जहाँ कार्बाइल, कार्बाइल एमाइन रिएजेंट करते यूज करते हैं तो कहने का मतलब है आप लोग C H C L three plus three K O H का यूज कर रहे हैं। तो ये आप लोगों को रिएक्शन कैसे होता है, ये कोई भी आप लोगों को कार्बाइल एमाइन रिएक्शन में कोई भी आप लोगों को वन डिग्री एमाइन दे देगा, मतलब प्राइमरी एमाइन, और उसका रिएक्शन करवाएगा C H C C H C L three three को थ्री के एच के साथ, तो बनता है आप लोग का आर एन सी मतलब आइसोसाइनाइड, और थ्री के सी एल और थ्री एच टू ओ बाहर निकलता है। ओके, तो आप लोग यहाँ तक कार्बाइल एमाइन रिएक्शन भी समझ लिए। ओके, तो आप लोग को कौन कौन रिएक्शन यहाँ तक समझ चुके हैं, आप लोग राइमन टाइमन समझ चुके हैं। राइमन टाइमन में रिएजेंट कौन था, राइमन टाइमन में रिएजेंट था C H C L three और N A O H. Kolbe reaction में रिएजेंट क्या था, सी ओ टू एट फोर से seven degree A T M pressure and one twenty five degree Celsius. Williamson, Williamson synthesis में क्या था, विलियमसन सिंथेसिस में आप लोगों को कोई भी वन डिग्री अल्काइल हैलाइड वो रिएक्शन करता था सोडियम एल्कोक्साइड से और बना देता था प्रोडक्ट। और सैंडमायर रिएक्शन में क्या था, सैंडमायर रिएक्शन में C U C L H C L या फिर C U B R H B R या फिर C U C N K C N ये रिएक्शन करता था और वो आप लोगों को सिम मतलब कि सिर्फ क्लोरीन या ब्रोमीन या साइनाइड ऐड कर देता था। कार्बाइल एमाइन में क्या था, कार्बाइल एमाइन में आर एन एस टू से आर एन एस सी में चेंज होता है। देखिए कार्बाइल एमाइन क्या होता है, कोई भी R N S two group है, इसको चेंज कर दीजिए आर एन सी में। ओके, अगर प्राइमरी एमाइन को आप लोगों को आइसोसाइनाइड में बोलेगा चेंज करने के लिए तो आप लोग कौन किसका सहारा लीजिएगा, कार्बाइल एमाइन का। कार्बाइल एमाइन क्या का रिएजेंट क्या है, C H C L three plus K O H. Okay, अब देखिए क्या है, इस तरीके से मैं आप लोगों को Reimer Tiemann Kolbe Williamson synthesis Sandmeyer reaction carbyl amine बता दी। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, चलिए हम लोग पांच रिएक्शन पूरे अच्छे में डिटेल में समझ चुके हैं। और देखिए ये कैनिज अल्डोल और कैनिजारो है, जस्ट वेट, अल्डोल आप लोग चार पांच शायद हम लोग कर चुके हैं। ये आप लोग का जो अल्डोल और कैनिजारो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन आएंगे। तो मैं चाहूँगी अल्डोल और कंडेंसेशन को डिटेल में एक्सप्लेन करना, मतलब ज-, अगर कोई भी रिएक्शन दे दिया जाए और एन ए ओ एच डाइल्यूट दे दिया जाए तो आप लोग उसका रिएक्शन ये यहाँ तक कैसे पहुँ-, यहाँ तक कैसे पहुँचिएगा और कैनिजारो में भी ये रिएक्शन कैसे कीजिएगा, क्योंकि अल्डोल और कैनिजारो से ऑनर्स पेपर में भी एग्जाम में आया था और आप लोग के सिलेबस में भी है, तो आप लोग के भी एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी है। तो देखिए जो नेम रिएक्शन बच गया वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को करवाऊंगी और अल्डोल और कैनिजारो पे थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों को अल्डोल कंडेंसेशन कैनिजारो रिएक्शन पे वीडियो चाहिए होगा तो वो भी बता दीजिएगा। तो चलिए, thanks for watching my video and thanks for coming SUPRIYA EDUCATION HUB। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you and thanks for coming SUPRIYA EDUCATION HUB। All the best for your next exam.